अब यह काफी सारी स्टूडेंट का यह कंसर था रिगार्डिंग दे सी यूटी का क्रेक्षिन विंडो विकोज आज सी यूटी का क्रेक्षिन विंडो स्टार्ट होने वाला था 12 जुलाइसे ठीक है और इसका जो नॉटीस है नॉटीस में आपको दिखाता हूँ यह रहा है यह रहा है तो यह यह नॉटीस दिया गया है जैसा कि यह जो है लास्ट देट अप्लिकेशन फॉर्म 11 जुलाइं 11 पचास पीम तक था करेक्षिन जो है 12 जुलाइं करेक्षिन दिया गया है नॉट करेक्षिन इन पर्टिकुलर ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म सेल भी एक्सेप्टेड इन ग्यारा पचास तो आपके पास आज का दिन है कल का दिन है अब बहुत सारी स्टुडेंट का यह concern है कि हमारा जो अप्लिकेशन फॉर्म है वह तो रीलीज हुआ ही नहीं है तो हम कैसे करेक्षिन करेंग करेंग कि क्या हुआ था तो आपको अप्लिकेशन नमबर डालना है तो आपको अपना पासवर्ड डालना है तो जैसी आप कैप्चा डालके sign-in पे क्लिक करते हैं आपके पास यहां पर कुछ options हो रहे होंगे एक तो जो डाउनलोड application form है एक जो correction का option दिख रहा होगा आपको ठीक है उनिवर्सिटी एड कर सकते हैं जीतने चाहिए आप अपना जो domain change कर सकते हैं अपना paper code change कर सकते हैं अपना exam test center change कर सकते हैं अपना सारा सब कुछ आप change कर सकते हैं हालांकि कुछ specification है कुछ limit है जैसे कि mobile अमरी mail id ऐसा कुछ देखने को मिल सकता है और भी अगर आपको कोई समझ नहीं आ रहा हूं आप मेरे को personally WhatsApp में पैसे शेयर कर सकते हूं या फिर आपको डोमेन में कोच इस्यू आ रहा है तो आप हमारी टीम से जो है प्लान भी ले सकते हैं ठीक है फोन सपोर्ट प्लान काउंसलिंग प्लान एंड गारेंटेड इंडमिशन प्लान शारा अवेलेबल तो तस नीचे जो वोट्सप दिया गया है और जो एक बात आपको मैं बतातू कि एडमिशन के रिगार्डिंग काउंसलिंग थोड़ी लंबी चलने वाली है और कंजस्टेड भी है तो इसके रिगार्डिंग जो है एक वोट्सप बनाया गया है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शिन में आपको मिल जा अगर आप चाहते हैं कि में डिटेल के अंदर किसी बच्चे का अप्लिकेशन फोर्म जो है यहां पर ओपन करके आपको शो करूं कि कैसे क्या करना है तो नीचे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं जिस्ट में आपके लिए फूल डिटेल के अंदर वीडियो बना ट्यक्त, तेंक्यू